नमस्कार मित्रों, Shiksha sahitya darpan में आपका स्वागत है। जैसा कि आप लोग को पता है, parenting style के विषय में हम लोग पढ़ रहे हैं, तो आज उसके दूसरे प्रकार के विषय में पढ़ेंगे कि दूसरा तरीका क्या है। पहले वाले तरीके में हमने देखा कि आधिपत्यपूर्ण लालन पालन का वो तरीका था, उसमें स्वीकारना और अपेक्षा करना, इस मॉडल पर जो है बच्चों का कैसे विकास होता है उस पर प्रकाश डाला था हमने। और आज हम उसके दूसरे प्रकार, parenting style का दूसरा प्रकार, अस्वीकारना और अपेक्षा करना, इस मॉडल पर तानाशाही लालन पालन का तरीका, इस पर हम आज विस्तार से चर्चा करेंगे। तो दोस्तों देख लेते हैं। और दोस्तों मैंने इसका जो पूरा प्रकार है parenting style का, इसका मैंने जो है notes मैंने पहले वीडियो में ही दे दिया है। तो दोस्तों थोड़ा पढ़ के देख लेते हैं कि एक्चुअली तानाशाही तरीका होता क्या है। तानाशाही तरीका, बच्चों के लालन पालन के इस तरीके में माता-पिता अपेक्षा ज़्यादा करते हुए बच्चों की आवश्यकताओं, क्षमताओं, इच्छाओं और महत्वाकांक्षाओं को कम या बिल्कुल भी नहीं स्वीकार करते। इसमें क्या होता है कि बच्चे क्या चाहते हैं, बच्चे की इच्छा क्या है, बच्चे की महत्वाकांक्षा क्या है, बच्चे खुद क्या बनना चाहते हैं, इस पर ज़्यादा जोर नहीं दिया जाता है। पेरेंट्स क्या चाहते हैं उस पर जोर दिया जाता है। वे बच्चों को उनकी अपनी इच्छा, आवश्यकता और महत्वाकांक्षा को अभिव्यक्त करने का मौका नहीं देते। वो करने की तो बात ही अलग है, इच्छा को व्यक्त करने की बात अलग है, लेकिन वो माता-पिता बच्चे क्या करना चाहते हैं ये उनसे पूछते भी नहीं हैं और उन्हें मौका भी नहीं दिया जाता, बल्कि अपना अधिकार जताते हुए, कड़े अनुशासन को लागू करते हुए, नैतिक नि-, नियमों का वास्ता देते हुए अपनी स्वयं की इच्छा और महत्वाकांक्षाओं को बच्चों पर लादने या थोपने का कार्य करते हैं। लालन पालन के इस तरीके या पेरेंटिंग की स्टाइल की मुख्य कुछ विशेषताएं इस प्रकार हैं। देखा जा सकता है कि क्या-क्या विशेषताएं हैं। पहला है, बच्चों के लालन पालन का यह तरीका या parenting style पूर्व वर्णित आधिपत्यपूर्ण या आधिकारिक जनतांत्रिक तरीके से एकदम प्रतिकूल है। जो इसके पहले का आधिपत्यपूर्ण लालन पालन का तरीका था, आधिपत्यपूर्ण parenting style थी, उसके ठीक उलट तानाशाही लालन पालन का तरीका है। इसमें क्या होता है दोस्तों कि बच्चों के लालन पालन का यह तानाशाही तरीका आधिकारिक संतुलित शैली और बच्चों को ढील देने वाले या लापरवाह parenting style के एकदम विपरीत कड़े अनुशासन और कठोर नियंत्रण वाला तरीका होता है। ये कठोर नियंत्रण वाला parenting style है। इसमें माता-पिता के द्वारा बनाए गए निर्देशों व नियमों को बच्चे द्वारा पूरी तरह से पालन करने की आशा की जाती है और माता-पिता तथा बच्चों के मध्य खुले वार्तालाप की जरा भी गुंजाइश नहीं होती। इसके पहले वाले में क्या है, माता-पिता अंतरक्रिया करते थे बच्चे से, क्या प्रॉब्लम है, उनसे मिलनसार मिलनसार व्यवहार करते थे, लेकिन इसमें ऐसा नहीं है। इसमें डायरेक्ट बच्चा जो है अपने माता-पिता से कुछ भी नहीं कह सकता है। यह लालन पालन का एक कठोर, दृढ़, पाबंदियों से पूर्ण और दंड देने वाला तरीका है, जिसमें बच्चों से माता-पिता द्वारा की गई आज्ञा, आदेशों, बनाए गए नियमों तथा उनकी गतिविधियों के लिए निर्धारित सीमाओं के बारे में कोई भी प्रश्न नहीं पूछने और उनके आदेशों का पालन करने की आशा रखी जाती है। जो माता-पिता ने नियम, कानून, लक्ष्य जो भी निर्धारित किए हैं, जो भी नियम बनाए हैं रोज के, उन्हें बच्चों को जो है उनका पालन करना होता है और उसके विरुद्ध में कोई आवाज़ नहीं उठा, उठा सकता, वो बच्चा उसके विरुद्ध कुछ नहीं बोल सकता। अच्छा, आगे क्या होता है कि इसमें माता-पिता बच्चों की क्षमताओं, इच्छाओं, महत्वाकांक्षाओं की परवाह किए बिना, बच्चा क्या चाह रहा है, उसकी क्षमता क्या है, उनसे माता-पिता को कुछ लेना देना नहीं है। वो अपनी मर्जी से बच्चों के उद्देश्य और लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए नियम तथा कार्य का निर्धारण करते हैं। ये माता-पिता खुद निर्धारित करते हैं कि बच्चे को क्या करना है, बच्चे से एक बार भी नहीं पूछा जाता कि आपको क्या करना है। यह देखने, यह देखते हैं कि बच्चे उनका ठीक प्रकार अनुकरण कर रहे हैं या नहीं, और वो माता-पिता ये भी देखते हैं कि बच्चों को जो कहा गया है वो कर रहा है या नहीं कर रहा है। आगे क्या होता है कि यहाँ माता-पिता अपने हितों के चिंतन में इतना लीन हो जाते हैं कि वे बच्चों के माध्यम से अपनी स्वयं की इच्छाओं, स्वार्थ तथा स्वप्नों को साकार करने की चाहत लग, चाहत में लगे रहते हैं। जैसे कोई माता-पिता है, डॉक्टर नहीं बन पाए, इंजीनियर नहीं बन पाए, या जो उन्हें बनना था नहीं बन पाए, तो अपने बच्चों को वो बनाना चाहते हैं कि मैं डॉक्टर नहीं बन पाया, मैं इंजीनियर नहीं बन पाया, मैं वैज्ञानिक नहीं बन पाया, लेकिन मैं, मैं अपने बच्चों को पहले से ही इतना पढ़ाऊँगा कि जो वो मेरे सपनों को साकार करेगा। ये बहुत ही गलत जो है प्रवृत्ति है माता-पिता की, जो तानाशाही पूर्ण लालन पालन के तरीके में आती है, क्योंकि बच्चा खुद क्या कहना करना चाहता है, खुद क्या उसकी इच्छा है, उसके बारे में एक बार भी उससे पूछा नहीं जाता है। होता क्या है कि चाहे बालक में उन कार्यों को करने की रुचि, उत्साह या सामर्थ्य का अभाव हो तो भी तो भी प्रायः माता-पिता बालकों को ऐसे पाठ्यक्रम में प्रवेश लेने के लिए बाध्य करते हैं जैसे तुम्हें doctor, engineer, chartered accountant, IAS बनना होगा, क्योंकि यही सपने उन्होंने अपने लिए संजोए थे और उसकी पूर्ति अब वे बालकों के माध्यम से करना चाहते हैं।
फलस्वरूप वे बच्चों को अपने द्वारा सोची गई राह पर चलाने के लिए तानाशाही रवैया अपनाते हैं। पेरेंटिंग की इस, इस शैली को अपनाने वाले माता-पिता अपने बच्चों की आवश्यकताओं तथा इच्छाओं की तरफ से अपनी आंख बंद कर लेते हैं। बच्चे क्या चाहते हैं इसके विषय में वो अपनी आंख बंद कर लेते हैं। वे बच्चों की भावनाओं के प्रति तनिक भी ध्यान नहीं देते हैं, बल्कि अपना अपना अधिकार, नियम, कड़ा अनुशासन लागू करके अपनी आंतरिक भावनाओं और इच्छाओं को दबाने की कोशिश करते हैं। वे बच्चों को अपने आत्मविश्वास के लिए स्वयं का मार्ग चुनने की छूट देने के बजाय अपने स्वयं के द्वारा निर्धारित मार्ग पर चलने को बाध्य करते हैं। अच्छा, ये अस्वीकार करना और अपेक्षा करना, ये parenting style का ये जो है मेन क्राइटेरिया हो गया। तो दोस्तों, इस क्राइटेरिया से बच्चों के विकास पे क्या प्रभाव पड़ता है उसे देख लेते हैं। बच्चों के लालन पालन के तानाशाही तरीके या parenting style से बच्चों के विकास पर निम्नलिखित प्रभाव पड़ते हैं। क्या प्रभाव पड़ते हैं? इस तरीके से पोषित किए गए बच्चे अपने ज़िंदगी में के बारे में कोई भी योजना बनाने, उसे क्रियान्वित करने तथा अपने समस्याओं को सुलझाने अथवा स्वयं का निर्णय लेने में असमर्थ होते हैं। कुछ भी निर्णय वो स्वयं नहीं लेते हैं, दूसरों के भरोसे रहते हैं कि दूसरा क्या कहेगा, दूसरा जो करेगा वो हम करेंगे, क्योंकि उनका लालन पालन ऐसी परिस्थितियों में हुआ होता है कि उनका कार्य केवल आदेशों का पालन और अनुकरण करना है। जो उनके माता-पिता आदेश दे रहे हैं उनका अनुकरण करना ही उनका काम होता है। ऐसी परिस्थितियों में उनका लालन पालन होता है, न कि अपने आप कोई निर्णय लेने की पहलकदमी होती है। ये विकास पे महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ता है किसका? तानाशाही लालन पालन के तरीके का। अपने तानाशाही माता-पिता के द्वारा अपने प्रारंभिक जीवन में अपने बौद्धिक, संवेगात्मक तथा सामाजिक विकास के आवश्यक जरूरी अवसर एवं स्वतंत्र सुविधाएं न दिए जाने के कारण उनका इन पक्षों का स्वाभाविक विकास अवरुद्ध हो जाता है। इस वजह से भी बच्चों का जो बौद्धिक, संवेगात्मक और सामाजिक विकास है वो रुक जाता है। इस प्रकार के पेरेंटिंग शैली बच्चों को अपनी ज़िंदगी सही तरीके से व्यतीत करने के लिए आवश्यक सामाजिक कौशल एवं क्षमताओं का अर्जन करने में कोई सहायता नहीं करती। वे जीने के जनतांत्रिक, प्रजातांत्रिक तरीके और सिद्धांत नहीं सीख पाते हैं। इस प्रकार के तानाशाही पेरेंटिंग के तरीके में लालन पालन किए गए बच्चों में जनतांत्रिक जीवन के गुण और आदर्श, नागरिकता मुश्किल से विकसित हो सकती है। और लास्ट है दोस्तों, उनके मूल प्रवृत्त्यात्मक और संवेगात्मक ऊर्जा को उनके माता-पिता द्वारा प्रदत्त तानाशाही आचार संहिता से परिपूर्ण वातावरण में वांछित दिशा में अभिव्यक्त होने का कोई मार्ग नहीं मिल पाता है। जो तानाशाही पूर्ण रवैया माता-पिता अपनाते हैं उसका बच्चों पर बहुत विपरीत प्रभाव पड़ता है। तानाशाही लालन पालन में दबी हुई इच्छाएं, अपूर्ण अभिलाषाएं और वातावरण में विद्यमान गुलामों की तरह की स्थिति बच्चों में अनुभव करने की अनुभव करते हुए देखा जाता है। जब माता पिता तानाशाही लालन पालन का तरीका अपनाते हैं तो बच्चे अपने आप को गुलाम महसूस करते हैं। होता क्या है कि इस द्वारा असहजता और परेशानी, गंभीर व्यवहारात्मक एवं आचरण संबंधी समस्याएं बच्चों में विकसित हो जाती है। तो इस दिशा में अगर बच्चों में जोर ज़बरदस्ती की जाए और उन्हें कठोर अनुशासन में रखकर अपनी मर्जी से चलने का प्रयत्न किया जाए तो इसका अंजाम बच्चों के बालकों को उनकी प्रगति की राह से विमुख करना होगा। इससे वे फिर प्रयत्न करना ही बंद कर देंगे अथवा प्रतिक्रिया स्वरूप उनमें आक्रामकता और अपराधी प्रवृत्ति घर कर लेती है। तो दोस्तों, आज हमने तानाशाही लालन पालन के तरीके के विषय में पढ़ा कि जो कि इसका बालकों पर बहुत विपरीत प्रभाव पड़ता है। तो दोस्तों, आज आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। अगले वीडियो में हम तीसरा तीसरा जो तरीका है, तीसरा तरीका कौन सा है, तानाशाही लालन पालन का तरीका। तीसरा है दोस्तों अनुग्रहपूर्ण लालन पालन का तरीका, तो उसके विषय में हम पढ़ेंगे। तो दोस्तों, जो मेरे चैनल से जुड़े हैं कृपया लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।